नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में है hindi bhasha ka vikas। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या जो दोस्त मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, उनसे प्लीज़ निवेदन है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें, जिससे जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं hindi bhasha ka vikas। दोस्तों, बात करते हैं hindi bhasha की, तो पहले है दोस्तों कि जिस भाषा में शासन का कामकाज संस्थापक होता हो उसे राजभाषा कहते हैं। यानी कि दोस्तों, जिस भाषा में किसी भी सरकार का कामकाज होता है उसको राजभाषा कहते हैं। जैसे दोस्तों, एमपी का, एमपी सरकार के जो भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स या गवर्नमेंट काम होते हैं वो सभी Hindi राजभाषा में होते हैं और इसके साथ साथ ही इंग्लिश भी होते हैं, क्योंकि संविधान के अनुसार Hindi और इंग्लिश दोनों ही राज्य भाषा हैं, परंतु राष्ट्रभाषा ओनली Hindi है। दोस्तों, आपको इसमें डिफरेंस रखना पड़ेगा, राज्य भाषा है Hindi और इंग्लिश, जबकि राष्ट्रीय भाषा ओनली राष्ट्रभाषा है केवल Hindi, राष्ट्र की भाषा है ओनली Hindi. तो, तो आगे बात करते हैं, राजस्थान में ग्यारहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य पूर्व लेखों के से पता चला है कि उस समय Hindi मिश्रित संस्कृत राजभाषा थी। दोस्तों, इसका मतलब है राजस्थान में ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी तक जो जो राज्य था उनकी राजभाषा संस्कृत से मिश्रित Hindi थी। मतलब दोस्तों, संस्कृत का अनुवाद करके hindi bhasha बनी थी, जो कि दोनों को मिक्स करके ही राजभाषा बनाई गई थी। और दोस्तों, इसके बाद चलते हैं फिर तीसरे नंबर पर ती क्या है, गौरी, मोहम्मद गौरी से लेकर अकबर तक Hindi राजभाषा थी। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद गौरी के काल में और अकबर के काल में भी राजभाषा Hindi थी, परंतु अकबर के शासनकाल के मंत्री टोडरमल के आदेश से फारसी राजभाषा घोषित हुई। पहले इसके पहले थी Hindi, उसके बाद टोडरमल के आदेश अनुसार राजभाषा फारसी घोषित हो गई थी अकबर की, मुगल राज्य वालों की। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सन 1833 में ईस्वी तक फारसी को राजभाषा बनाए रखा। दोस्तों यह फारसी राजभाषा मुगल शासकों ने बनाई थी और उसके बाद 1833 तक फारसी को राजभाषा अंग्रेजी भी बनाए रखे। उसके बाद दोस्तों फिर ब्रिटेन शासन में लॉर्ड मैकॉले के प्रयास से अंग्रेजी को राजभाषा के पद पर सुशोभित किया। दोस्तों उस 1833 के बाद ब्रिटिश शासनकाल में लॉर्ड मैकॉले आए, उनके उनने प्रयास किया कि फारसी को हटाकर, इसको फारसी को हटाकर इंग्लिश को यानी कि अंग्रेजी को राजभाषा बनाया जाए, तो यह उसमें सफल रहे और देश की राजभाषा अंग्रेजी कर ली। इसके बाद आगे बात करते हैं रा, फिर राष्ट्रीय चेतना के विकास के साथ ही Hindi को राजभाषा और राष्ट्रभाषा बनाने की जोरदार मांग उठी। दोस्तों यह Hindi को जो कि राष्ट्रीय चेतना पार्टी थी, यह Hindi को राजभाषा और राष्ट्रीय भाषा दोनों भाषा बनाना चाहती थी, परंतु ऐसा नहीं हुआ क्योंकि देश में बहुत सारी भाषाएँ अलग अलग राज्य में अलग अलग प्रांत में बहुत सारी भाषाएँ प्रचलित थीं, जिसके कारण Hindi को राज्य भाषा नहीं माना जा सका। क्योंकि दोस्तों दक्षिण भारत में अलग भाषा थी, उत्तर भारत में अलग भाषा थी। वहाँ के प्रतिनिधि बोलते थे कि हमारी भाषा को राज्य भाषा बनाए और दक्षिण भारत के प्रतिनिधि बोलते थे कि हमारी भाषा को राज्य भाषा बनाएँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दोस्तों फिर इसके बाद आगे बात करते हैं। पंडित मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से सन 1920 में संयुक्त प्रांत की कचहरी की भाषा के रूप में Hindi को उर्दू के समान अधिकार मिला। दोस्तों पहले उर्दू ज़्यादा प्रचलित थी, उसके बाद में दोस्तों पंडित मदन मोहन मालवीय ने प्रयास किया कि Hindi को भी आगा आगे बढ़ाया जाए, तो सर्वप्रथम सन 1920 में संयुक्त प्रांत की कचहरी की भाषा के रूप में Hindi को मान्यता मिली, जो कि उर्दू के समान अधिकार मिला गया। इसके बाद आगे बात करते हैं संविधान सभा में Hindi को राज्य भाषा बनाने का प्रस्ताव गोपाल स्वामी अयंगर ने प्रस्तुत किया, जो कि दक्षिण भारत से थे। दोस्तों राज्य Hindi को राज्य भाषा बनाने का सबसे प्रमुख कारण यही था कि यह प्रस्ताव दक्षिण भारत के व्यक्ति ने प्रस्तुत किया, तभी इस पर विचार किया गया और इसको राजभाषा बनाया गया। दोस्तों राजभाषा Hindi बनाए जाने पर सबसे बड़ा योगदान इन्हीं का माना जाता है, गोपाल स्वामी अयंगर को। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। अगला है दोस्तों, भारतीय संविधान में Hindi को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मान्यता प्रदान की गई और इसे राष्ट्रभाषा बनाया गया। दोस्तों आप इसको याद रख सकते हैं कि Hindi दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों 14 सितंबर को Hindi दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान ने Hindi bhasha को अपनाया था, यानी कि राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया था। और दोस्तों इसके बाद अगले चलते हैं। अगला सभी संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार संघ की राजभाषा Hindi और लिपि देवनागरी है। इसके साथ ही राजभाषा अंग्रेजी भी है, राजभाषा अंग्रेजी भी है इसके साथ साथ। दोस्तों फिर चलते हैं आगे। संविधान के अनुच्छेद 344 में राजभाषा संबंधी आयोग और संसद की समिति का उल्लेख है। अगला है दोस्तों बारहवां, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चवालीस एक के अनुसार राष्ट्रपति ने सात जून उन्नीस सौ पंचानवे को राज्य भाषा आयोग गठन करने का आदेश दिया। दोस्तों यह गठन इसलिए किया गया है क्योंकि पूरे देश में Hindi की Hindi को आगे से ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने का प्रयास हो सके, इसलिए इस राज्य भाषा आयोग का गठन किया गया ताकि इस Hindi को राजभाषा और राष्ट्रभाषा दोनों बनाया जा सके। दोस्तों इसके बाद अगला है राज्य भाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष बाल गंगाधर खरे थे। दोस्तों यह एक क्वेश्चन भी आ सकता है कि राज्य भाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष, तो दोस्तों प्रथम अध्यक्ष बाल गंगाधर खरे थे। आयोग की बैठक प्रथम बैठक 15 जुलाई 1955 को हुई थी।
दोस्तों अगला है फिर संविधान का अनुच्छेद 345 राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं में किसी एक या अनेक या Hindi को शासकीय प्रयोज प्रयोजनों के लिए अंगीकृत करने से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों फिर चलते हैं आगे। अगला आगे है पंद्रहवा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में किसी राज्य की जनसंख्या के किसी भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा के संबंध में विशेष उपबंध उल्लिखित हैं। यानी कि कोई भी राज्य है, जैसे कि एमपी है, एमपी में ज़्यादातर Hindi bhasha बोली जाती है या बुंदेलखंडी भाषा बोली जाती है, तो हर राज्य में बोले जाने वाली भाषा के संबंध में कुछ उपबंध दिए गए हैं, वो कि जो अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में दिए हैं। इसके बाद आगे बात करते हैं संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस में उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों में और अधिनियम विधेयकों आदि के प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख है। यानी कि तीन सौ अड़तालीस में यह उल्लेख है कि आप उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्याय सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय और अधिनियम विधेयकों को किस भाषा में आप प्रयोग कर सकते हैं, इसके बारे में तीन सौ अड़तालीस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है। इसके बाद आगे बात करते हैं सत्रह नंबर, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनचास में भाषा संबंधी विविध के अधिनियमित करने के लिए विशेष प्रक्रिया का उल्लेख दिया गया है। इसके बाद आगे बात करते हैं, आगे है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चवालीस एक और इक्या तीन सौ इक्यावन में बाईस भाषाओं को सम्मिलित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, बाईस भाषाओं को संविधान में मान्यता प्राप्त है, जिसमें से एक Hindi भी है। और दोस्तों फिर आगे बात करते हैं संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में Hindi bhasha के विकास के लिए निर्देश का उल्लेख है। दोस्तों इस तीन सौ इक्यावन अनुच्छेद में यह उल्लेख है कि आप Hindi bhasha को ज़्यादा से ज़्यादा विकास कर सकें और विकास करने की कोशिश करें। इसलिए दोस्तों यह Hindi दिवस हर मनाया जाता है। इसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट है और इस वीडियो का लास्टवा पॉइंट है, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ से संबंधित विधेयक तेरह अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को लोकसभा तथा तीन मई उन्नीस सौ तिरसठ को राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया।
जो कि क्रमशः 25 अप्रैल व 7 मई उन्नीस को पारित हुआ। दोस्तों यह जो विधेयक है, जो विधेयक उन्हीं ने बनाया था, किसने, जो कि राजभाषा गठन की गई थी एक, तो उसके अध्यक्ष थे बाल गंगाधर खरे, उन्हीं के द्वारा यह अधिनियम बनाया गया था, जो कि उनने लोकसभा में तीन मई को और राज्य सॉरी दोस्तों तेरह अप्रैल को राज्यसभा में और तीन मई को तेरह अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को लोकसभा तथा तीन मई उन्नीस सौ तिरसठ को राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो पर। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों यदि आप इस वीडियो में कोई गलती हो तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं ताकि मैं आगे से सुधार कर सकूं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय।